आज मैं आप सभी लोगों के लिए आलू और सहंजन की सबजी बनाने जा रही हूँ तो सहंजन को मैंने पहले ही धुल कर रख लिया था और अब मैं चाकू की हिल्प से इसके रेसे को निकालूंगी इस तरह से और इसे पीसों में कट करूंगी तो सभी सहंजन को मैंने पीसों में कट करके रख लिया है और अब मैंने लिये हैं कटे हुए आलू इनको भी मैंने धुल कर रख लिया था अब लहसुन और प्याज का मैं पेश्ट बनाऊंगी थोड़ा सा डालूंगी पानी तो लहसुन प्याज का पेश्ट बनाने के बाद मैं इसमें डालूंगी दो चुटकी हिंग एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर एक छोटा चम्मच का स्मेरी लाल मिर्च एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और पैन में रख दिया है सरसों का तेल गरम होने के लिए अब तेल गरम होने के बाद मैं इसमें डालूंगी कटे हुए आलू और सहजन अब दो मिनट के लिए मैं इसे चलाऊंगी और इसे चलाने के बाद पांच मिनट के लिए मेडियम से थोड़ा स्लो फ्लेम पर ढख कर रख दूंगी अब कवर को हटाने के बाद आप देख सकते हैं आलू सहजन फ्राई हो चुके हैं और अब मैं इन्हें इस प्लेट में निकार लूंगी आप देख सकते हैं और पैन में लिया है सरसो का तेल तेल गरम होने के बाद मैंने डाली हैं दो लॉंग और जीरा और अब मैं डालूंगी सभी मसाले जो मैंने निकाल कर रखे हैं अब मेडियम फ्लेम पर तीन चार मिनट के लिए मैं इसे चलाते हुए भुनूंगी और अब मैंने डाला है एक चम्मच चावल का आटा इसको भी मैं इसी में भुनूंगी अब मसाले अच्छी तरह से भुनने के बाद मैंने डाला है पेश्ट वाले बरतन से थोड़ा सा पानी और इसको मैं चलाऊंगी आप देख सकते हैं कि मसाला अच्छी तरह से भुन गया है और अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा पानी ताकि मसालों की हलकी सी ग्रेवी बने और अब मैं इसमें डालूंगी फ्राई किये हुए आलू और सहजन अब आलू और सहजन डालने के बाद मैं डालूंगी तेस्ट के हिसाब से साधा नमक और इसे मसालों के साथ में मिक्स करूंगी तो आलू और सहजन में मसाले अच्छी तरह से कोट हो चुके हैं और अब मैंने डाले हैं कटे हुए टमाटर इनको भी मैं इसी में मिक्स करूंगी और अब मैं इसमें डालूंगी ग्रेवी के हिसाब से पानी पानी को मैंने गरम करके डाला है आप अपनी पसंद के हिसाब से इसमें पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं और डाला है आधा चमच गरम मसाला अब आठ मिनट के बाद मैं सबजी को खोल कर देख लेती हूं कि आलू सहंजन की सबजी कैसी बन रही है इसे चलाने के बाद आप देख सकते हैं कि आलू सहंजन की सबजी बन कर तयार है और अब मैं इसमें डालूँगी कटी हुई हरी धनिया और फ्लेम को आफ करने के बाद मैं सबजी को नीचे उतार लूँगी आलू सहंजन की सबजी में चावल का आटा डालने से सबजी का रसा थोड़ा थिक हो जाता है और सबजी का टेस्ट भी अच्छा था है अब पांच मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि आलू सहंजन की सबजी कैसी बनी है अब कुछ देर के बाद मैं सबजी को नीका लूँगी इस बावल में और डालूंगी गारने से के लिए कटी हुई हरी धनिया आप भी इस सबजी को एक बार इस तरह से बना कर जरू ट्राई करें और आप देख सकते हैं कि सहंजन अच्छी तरह से पक गए हैं आप इस सबजी को अपनी मन पसंद रोटी या चावल के साथ में खा सकते हैं अगर आप सभी लोगों को मेरी ये रेस्पी अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सस्क्राइब करें